hello friends, कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे बच्चों की स्पेशल chowmien. इसके लिए हमने लिया है ये ड्राई वाले noodles हैं, हाफ पैकेट लिया है मैंने, पिसी हुई काली मिर्च, नमक, लाल मिर्च, सोया सॉस। सोया सॉस आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। ये सफ़ेद वाला सिरका है। प्याज स्लाइस किए हुए हैं और ये दो कैप्सिकम लिए हैं मीडियम साइज़ के। इसके बाद हम गैस पर एक पतीले में पानी गर्म रखते हैं और उसके बाद उसमें एक चम्मच ऑयल और एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। ऑयल ऐड करने से जो noodles हैं वो खिले खिले बनते हैं। इसके बाद हम इसमें noodles ऐड कर देंगे। हम noodles को ज़्यादा चूरा करके ऐड नहीं करेंगे, उसे हम हाफ करके ऐड करते चले जाएंगे। और उसके बाद इनको अच्छे से पानी में डिप कर देंगे और चार से पाँच मिनट में ही noodles बॉयल हो जाते हैं। देखिए noodles बॉयल हो चुके हैं, हम इसे चेक कर लेते हैं। इसके बाद हम noodles का पानी एक छलनी में ड्रेन कर देंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे, जिससे हमारे noodles खिले खिले रहेंगे। देखिए noodles हमने ड्रेन कर लिए हैं और हमारे कितने खिले खिले noodles हैं। अब हम गैस पर कढ़ाई रखते हैं और कढ़ाई गर्म होने के बाद हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। कुकिंग ऑयल ऐड करने के बाद जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और उनको सौटे करेंगे। चाइनीज़ कुकिंग करते समय ध्यान देने वाली बात बस इतनी सी ही होती है कि हमें सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है और गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना होता है। ये हमारे प्याज सौटे हो चुके हैं। इसके बाद हम इसमें अपने शिमला मिर्च ऐड कर देते हैं और उनको भी अच्छे से सौटे कर लेंगे। दो से तीन मिनट में ही प्याज और शिमला मिर्च सौटे हो जाते हैं। इसके बाद हम इसमें अपने ड्राई मसाले ऐड करेंगे। हम इसमें नमक ऐड करते हैं। न, नमक हमने बॉईल करते समय भी डाला था, इसलिए हम नमक अपने टेस्ट के अनुसार ही डालेंगे। इसके बाद लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करेंगे और इन मसालों को अच्छे से प्याज और शिमला मिर्च में मिक्स कर देंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम इसमें noodles ऐड करेंगे। noodles हम एक साथ नहीं डालेंगे, धीरे धीरे थोड़े थोड़े कढ़ाई में फैलाकर डालेंगे। देखिए इस तरीके से थोड़े थोड़े खोलकर और अच्छे से फैलाकर कढ़ाई में ऐड कर देंगे। इसके बाद दो स्पून की हेल्प से हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
चाइनीज़ खाना बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद आता है, लेकिन कई बार बच्चे हमारे कम मसाले वगैरह पसंद करते हैं तो हम इस तरह से उनको घर में बनाकर खिला सकते हैं। जैसे ही हमारे मसाले मिक्स हो जाएंगे chowmien में, उसके बाद हम इसमें सॉस ऐड करेंगे। ये मैंने एक टेबलस्पून सोया सॉस ऐड किया है, बड़ी वाली स्पून है, और दो स्पून मैंने सिरका ऐड किया है।
अगर आप डार्क कलर चाहते हैं तो आप इसमें half tablespoon soya sauce और ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
ये देखिए, इनको ऊपर की तरफ उठाकर और फिर नीचे की तरफ डालते हुए ऐसे मिक्स करना है। इससे हमारे noodles ज़्यादा टूटते भी नहीं हैं और अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। ये हमारी chowmien बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम इसे सर्व कर देते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये हमारी सिंपल सी chowmien बच्चों के लिए बनकर तैयार है। Thank you.